नमस्कार आप देख रहे हैं यूपी ब्रेकिंग फरुपकाबाद महिलाओं की सुरच्छा को लेकर पुलीस अधीचक संतोस कुमार मिस्रा ने यूपी हैंडेड में महिला सिपाहियों की तैनाथी कर उन्हें रवाना किया साथ ही महिला सुरच्छा को लेकर नई पहल महिलाओं को मिला नया तोफा अगर महिला खुद को अकेला महसूस करे या उन्हें लगे की कोई उनका पीछा कर रहा है या फिर उन्हें किसी प्रकार की घटना का एहसास हो तो वो डायल हेंडेड नमबर पर काल कर इस सुविधा का लाब ले सकती है महिलाओं के काल करने पर यूपी हेंडरेड मौके पर पहुँचेगी और उनकी समस्या का निस्तारण करा कर घर तक छोड़ने भी जाएगी फरुखाबाद से मोहमद इसरार की रिपोर्ट ताजा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें यूपी ब्रेकिंग यह जनपत फरुखाबाद में महिला सुरक्षा पे एक बड़ा एक इनिशेटिव हम लोगों ने यहाँ पे स्टार्ट किया है ओपरेशन कवच के नाम से यह कानपूर रेंज के हमारे आई साब के निर्देशन में यह ओपरेशन कवच हम लोग यहाँ पे शुरू कर रहे है इसमें जो है सेक्यूरिटी ओन डिमार्ड महिलाओं के लिए यह इनिशेट किया गया है जहां पे कोई भी महिला अगर डिस्ट्रेस में है अगर समस्या में है या उसको जरुवत लगती है तो वो सौन नंबर पे फोन करके गाड़ी की आउशक्ता अपनी बता सकती है और उ इसमें जो हमने जो प्रोविजन किया है कि आप यह देख सकते हैं कि सौन नंबर के साथ में हमने नई महिला का टीम जो है उनको तैनाती दी गई है सभी प्रतेक प्यारवी सौन नंबर पे दो महिला कॉंस्टिबल्स जो हमारी टीम है उनकी तैनाती है ऑलड़ी जो स्टाफ फरुखाबाद में जो दस थाने हैं, दसो थानों पे इस जो योजना को शुरू किया जा रहा है और इसको फ्लेग ओफ के माध्यम से हमारी टीम जो है आज इसको इनिशेट कर रही है और आपके माध्यम से फरुखाबाद की जितनी भी हमारी पबलिक है, हमारी बाता है, बहन को आप बुलाईए और जहां पे भी आपको जाना हो या जो भी मदद की जरुवत हो वो हम लोग जो है इसको प्रोवाइट करेंगे किन परिस्तितियों में इसमें प्रतेक प्यार्वी इस पे जो 100 नंबर की गाडिया है उस पे दो महिला कॉंस्टिबल्स की इसमें तैनाती की गई है और इसमें जो है ये परिस्तितिया इसमें ये रहेंगी कि कोई भी महिला अगर उसको लगता है कि उसे 100 नंबर की आउशकता है तो बेहिचक होके 100 नंबर पे फोन करें और अगर उसे किसी अस्थान पे जाना है उसे लगता है कि रेलवे, रेलवे स्टेशन पे, शराफा मार्केट में, उसे लगता है कि उसे सुरक्षा की जरुवत है, उसे घर तक जाना है, तो ये उस सौ नंबर के इस सुविधा को उपलब कर सकती है, और इसके लिए उसे उसी सौ नंबर पे, नंबर पे फोन करना पड़ेगा, 1090 पे भ जो हमारा स्टाफ है, जो पुरुस स्टाफ है उसकी भी और जो महिला स्टाफ है, उनकी भी की गई है, और ये इस ट्रेणिंग के माध्यम से, और जो बाकी ट्रेणिंग्स जो यहां पे होती रहती उसके माध्यम से, मुझे उम्मीद है, जनपत परुखाबाद के जितनी भ आपक पचार परशार के माध्यम से ये जनपत की हमारी जितने भी लोग हैं उन तक कि इस सुधाओं को जरूर पहुंचाईए जिसे कि जादा से जादा लोगों को हम लोग ये सुधाओं को पहुंचा सके